Hello students, good morning all of you and welcome to the global world. So आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने वाले कम्युनिकेशन को, यानी कि संप्रेषण के बारे में आज के सेशन में हम लोग चर्चा करेंगे, डिस्कशन करेंगे। बेसिकली ये जो टॉपिक है ये आपका General Management का टॉपिक है, सामान्य प्रबंधन जिसको हम लोग अपनी भाषा में बोलते हैं। सामान्य प्रबंधन का ये टॉपिक है, किस किस एग्जाम में पूछा जाता है अभी तक आप देखेंगे ग्रुप टू ग्रुप फोर में पूछा गया है, ठीक है। अब जैसे कि आप सभी को पता है कि पटवारी को भी इसी के साथ ऐड कर लिया गया, that's why अब ये पटवारी में भी पूछा जाएगा। तो इसके मैंने जो भी सिलेबस है वो सारा का सारा वेबसाइट पर डाल दिया है। वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा और आप चाहे तो कमेंट बॉक्स भी चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर भी आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। वेबसाइट का लिंक चेक करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि सारी के सारा जो सिलेबस है वो आप वहाँ पर देख पाएंगे। हो सकता है कि ये चैप्टर जो है आपके लिए न्यू हो, है ना, क्योंकि इसमें कई सारी चीज़ें होती है कि कम्युनिकेशन किस प्रकार से होता है, क्या-क्या बैरियर, क्या-क्या परेशानियाँ आती है। तो वन बाय वन करके सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर लेंगे। अच्छा, ये जो चैप्टर है ग्रुप टू और सब ग्रुप फोर की यदि हम लोग बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वेटेज यहाँ पर रखता है। अभी प्रीवियस ईयर पेपर जो मैंने एनालिसिस किया उसके अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मुझे इसी के दिखाई दिए। दो से तीन क्वेश्चन अकेले कम्युनिकेशन से पूछे गए थे, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर पेपर एनालिसिस करने के बाद ही हम लोग जो है ये सेशन रेडी करके लाए हैं ताकि क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी हो जाए और साथ में कंप्लीट टॉपिक भी आप यहाँ पर लर्न कर पाएँ, ठीक है। तो सेशन को यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सिलेबस का अगर आप डिस्कशन चाहते हैं कि हम लोग डिस्कस करें एक वीडियो के अंदर तो ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा, हम लोग अलग से उसको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो संप्रेषण बहुत ही अगर बात करें, संप्रेषण के लिए अंग्रेजी में कम्युनिकेशन शब्द का प्रयोग किया जाता है, हम सभी जानते हैं। ये जो वर्ड है लैटिन शब्द कम्युनिस्ट से आया है, जिसका अर्थ किसी विचार या तथ्य या सूचनाओं को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक इस प्रकार पहुंचाना कि वह उसे जान व समझ सके। मतलब इंफॉर्मेशन का क्या करना है, ट्रांसफ़र करना है कि मैं आपको, आप मुझे प्रोवाइड करें, लेकिन कैसी इन्फॉर्मेशन जो जानी जा सके, जो समझी जा सके, है ना। मतलब कि एक वैलिड इन्फॉर्मेशन इस तरीके से बोला जा सकता है। तो संप्रेषण कौन सी भाषा का शब्द है, लैटिन भाषा का, ठीक है। और क्या करना है, सूचनाओं का बेसिकली हम लोग अपनी लैंग्वेज में बोलें तो सूचनाओं का आदान प्रदान करना, एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन हम लोग ऐसे इसको बोल सकते हैं, ठीक है। क्या एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन, सिर्फ एक लाइन में याद कर लो कौन सी भाषा का है, लैटिन का है, किस शब्द से बना हुआ ये। अच्छा, अब आपको इसमें थोड़ा सा अगर General Management को लेकर थोड़ा सा आपके मन में डाउट है कि क्या और कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना, क्योंकि General Management कई सारे, जैसे कि इकोनॉमिक्स हो गया, है ना, बिजनेस स्टडीज़ हो गया, अकाउंटेंसी हो गया, तो कई सारे इसके अंदर मेन मेन जो सब्जेक्ट है वो होते हैं। तो क्या न्यूमेरिकल भी आते हैं? नहीं, इसमें न्यूमेरिकल्स नहीं आते हैं, जस्ट एक बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप इसको ऐसा समझ सकते हैं कि इसके अंदर डेफिनेशंस पूछी जाती है कि ये वाली बात किसने बोली थी, तो आप एक ईजी लेवल पर इसको लेकर चल सकते हैं। मैं आपको एक दो क्वेश्चन दिखा देती हूँ, उससे आपका पढ़ना और आसान हो जाएगा। डायरेक्टली क्वेश्चन बता देती हूँ, उसके बाद थ्योरी पढ़ लेंगे।
है ना। वन सेकेंड क्वेश्चन देख लीजिए, उसके बाद हम लोग वन बाय वन करके स्टार्ट करते हैं। देखो आज ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ने वाले हैं और आधी से ज़्यादा चीज़ें तो आपको नाम देखकर ही समझ में आ जाएगी। मैं आपको टॉपिक बताऊंगी और नाम देखकर आपको समझ में आ जाएगा, अच्छा इसका तो ये मीनिंग होता है, है ना। आपको शायद ध्यान होगा मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग एक के अंदर भी हमने सेम चैप्टर पढ़ा था, है ना, क्योंकि उसमें भी यही सारी चीज़ें थी। आपको याद आ रहा होगा अंगूरिलता करके, ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन करके, तो ये सारी की सारी ना वही चीज़ें हैं, थोड़ा सा लेवल अप है वहाँ के कंपैरिजन में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका ग्रुप टू सब ग्रुप फोर में पूछा गया था। साथियों या सहकर्मियों के बीच में संदेशों या पार्श्व विकर्ण विनिमय जिसमें टीम संचार भी शामिल होता है, क्या कहलाता है, ठीक है। तो अभी ये चारों पॉइंट डिस्कस करेंगे। अपवर्ड क्या होता है, हॉरिजॉन्टल क्या होता है, डाउनवर्ड क्या होता है, साइक्लिक क्या होता है। एक क्वेश्चन और पूछा गया था, एक ही पेपर की बात कर रही हूँ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। संगठन के अंतर्गत एक अनौपचारिक संचार नेटवर्क जो कि कार्यस्थल की गपशप पहुंचाते हैं, क्या कहलाते हैं? अपवर्ड, हॉरिजॉन्टल, डाउनवर्ड कम्युनिकेशन या फिर ग्रेप वाइन, है ना। तो ये सारी चीज़ें अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले थ्योरी से ही हमने स्टार्ट किया था, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, कम्युनिकेशन क्या होता है, राइट। हमने देख लिया कौन सी भाषा का शब्द है, लैटिन भाषा का शब्द है, ठीक है। एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन इसको बोला जाता है, यहाँ तक पढ़ लिया। चलिए इसके आगे बढ़ते हैं, इसके आगे के पॉइंट की बात हम लोग करेंगे। देखो इसमें यदि हम लोग यहाँ पर देखें, है ना, बस ये शब्द याद रख लेना, कम्युनिस्ट से मिलकर बना है ये। संप्रेषण एक ऐसी कला है जिसमें विचारों, सूचनाओं, संदेशों का क्या होता है, आदान प्रदान होता है। विचारों, संदेशों और सूचनाओं का या सुझाव जो आप ले रहे हैं उसका आदान प्रदान होगा। संप्रेषण एवं निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को एक समूह से या एक समूह दूसरे समूह को भावना और सूचनाओं का आदान प्रदान करता है। जस्ट बेसिक से एक डेफिनेशन इसको बोला जा सकता है। अब जो मेन पॉइंट आता है वो यहाँ पर आता है कि संप्रेषण के कितने प्रकार हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है तो इसको ऐसे आप स्पेसिफाई नहीं कर सकते केवल सात प्रकार है। कोई बोल देगा कि केवल दो प्रकार होते हैं, एक तो वर्बल होता है, मौखिक होता है, और एक नॉन वर्बल होता है। अब नॉन वर्बल अमौखिक जिसको या गैर मौखिक जिसको आप बोलते हैं, जो कि एक्सप्रेशन के थ्रू किया जाता है, जिसमें बिना बोले जो हम लोग अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं इस तरीके से। अगर एक आइडियली यदि हम लोग ये कंडीशन देखें कि कौन कितने प्रकार से कर सकता है, है ना, तो वो वाली आप देख लीजिए। मौखिक संप्रेषण होता है, लिखित संप्रेषण, मौखिक मतलब वर्बल, लिखित रिटर्न संप्रेषण होता है। ये एक फॉर्मल कम्युनिकेशन होता है। फॉर्मल मतलब कि एक ऑफिसर जो है अपने एम्प्लॉय से बात कर रहा है, एक बॉस अपने जो कलीग वगैरह से बात कर रहा है, एक टीचर अपने स्टूडेंट से बात कर रहा है, तो ये सब क्या है, फॉर्मल है। अनौपचारिक इनफॉर्मल क्या होते हैं, मतलब नॉर्मल बातचीत, दो फ्रेंड मिलकर आपस में बातचीत करें, दैट्स नॉट इनफॉर्मल, है ना। अधोमुखी अपवर्ड क्या होता है, इसको मैं अभी आपको पूरा बताऊंगी। अपवर्ड ऊपर से नीचे की तरफ जाना, मतलब कि एक बॉस जो है अपने एम्प्लॉय से बात कर रहा हो, है ना, मतलब नीचे के लेवल के लोगों से, नीचे का लेवल मतलब कि कोई अपने एक बड़े मैनेजर लेवल पर है तो उसके नीचे के जो लोग हैं उनसे बातचीत हो रही है, उनसे डिस्कशन हो रहा है।
ऊर्ध्वमुखी, इसी तरीके से इसका जस्ट रिवर्स ऊर्ध्वमुखी हो जाएगा। फिर क्षैतिज संप्रेषण अपने आसपास के लोगों से बात करना, ऊर्ध्वमुखी मतलब बॉटम टू टॉप जाना, ठीक है। तो ये तो एक जस्ट आइडिया था, अभी वन बाय वन करके सारी चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। देखो एक प्रकार ये भी होता है संप्रेषण का, जिसे अभी मैंने आपको बताया शाब्दिक और अशाब्दिक, वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। वर्बल कैसे हो सकता है, बोलकर हो सकता है ना। शाब्दिक मतलब कि शब्दों के माध्यम से, शब्दों में पहला मौखिक, मैं आपको कुछ बोलकर बता रही हूँ और आप उसको सुन रहे हो, है ना, तो ये क्या हो गया, मौखिक संप्रेषण हो गया, वर्बल कम्युनिकेशन हो गया, वीसी आप इसको बोल लीजिए। लिखित संप्रेषण, मैंने आपको रिटर्न में कुछ दे दिया, मैंने आपको लेटर लिख लिया, ठीक है, मैंने आपको लेटर लिखा, कोई एप्लीकेशन लिखी, कुछ भी लिखा, तो वो क्या हो जाएगा, रिटर्न फॉर्म हो जाएगा। दैट्स मौखिक एंड लिखित, है ना, वर्बल एंड रिटर्न। अब एक क्या बोला इसने, अशाब्दिक। अशाब्दिक किसके माध्यम से होता है, वाणी के संकेत देकर, एक्सप्रेशन के थ्रू, चक्षु संपर्क, मुख और मुद्राएं बनाकर, जैसे आप डांस करते हैं ना उसमें अलग अलग मुद्राएं होती है, तो ऐसे करके या आंखों से इशारे करके या फिर किसी भी प्रकार से मुंह से एक्सप्रेशन देकर, फेशियल एक्सप्रेशन देकर यदि आप कुछ चीज़ें समझा रहे हैं, दैट्स कॉल्ड नॉन वर्बल, अशाब्दिक मतलब बिना शब्दों के, मतलब उसमें बोलने की आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक्सप्रेशन के जरिए। स्पर्श संपर्क मतलब स्पर्श करके चीज़ों को छूकर यदि कोई कम्युनिकेशन हो रहा है, है ना, तो वो वाली चीज़ें किसके अंदर आ जाएगी, अशाब्दिक के अंदर आ जाएगी। तो एक कैटेगरी तो ये हो गई। अगर कभी आपसे पूछा जाए कि संप्रेषण कितने प्रकार का होता है, दो तीन चार यदि आपको ऑप्शन मिले तो केवल दो प्रकार का होता है, शाब्दिक और अशाब्दिक होता है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं सबसे पहले टाइप की। जो आपने स्टार्टिंग में सात टाइप देखे थे ना, उसमें से सबसे पहले टाइप के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, मौखिक संप्रेषण के बारे में, वर्बल कम्युनिकेशन के बारे में हम बात कर रहे हैं। ये चार लोग आपस में बैठकर बात कर रहे हैं, है ना, एक दूसरे से क्या हो रही है, बातचीत हो रही है, है ना, तो ये क्या कहलाएगा आपका, वर्बल कम्युनिकेशन यहाँ पर कहलाएगा, ठीक है। तो आप चाहे तो डेफिनेशन देख लो, इसका अर्थ होता है कि आमने सामने मौखिक बातचीत करके सूचनाओं का आदान प्रदान करना। यह संप्रेषण प्रत्यक्ष व्यक्तिगत वार्तालाप के द्वारा भी किया जा सकता है और अप्रत्यक्ष व्यक्तिगत वार्तालाप के द्वारा भी किया जा सकता है। दूसरी पद्धति में संदेश जो है प्रेषक टेलीफोन तथा मोबाइल जैसे उपकरणों के माध्यम से कर सकता है। क्या इसमें बोला गया है, प्रत्यक्ष व्यक्तिगत वार्तालाप। मान लो ये चारों लोग बैठकर अपने आप में बातचीत वगैरह कर रहे हैं। अप्रत्यक्ष इनडायरेक्टली कैसे, मैंने फ़ोन पर बात कर ली, हम लोग ग्रुप कॉल पर हैं, कॉन्फ्रेंस कॉल पर हैं, जूम कॉल पर हैं, तो वो इनडायरेक्टली आप आमने सामने नहीं बैठे हो बट फिर भी आप चारों लोग मिलकर बात कर रहे हो, है ना। तो टेलीफोन के ज़रिए, मोबाइल जैसे उपकरणों के माध्यम से अगर कोई कम्युनिकेशन हो रहा है तो वो वर्बल तो है लेकिन कैसा है, इनडायरेक्ट है, है ना, प्रत्यक्ष रूप से और अप्रत्यक्ष रूप से, ठीक है। तो दोनों का मीनिंग आपको समझ में आ जाएगा। तो ये बस वर्बल यही हो रहा है कि वर्बल कम्युनिकेशन का मतलब क्या होता है, आमने सामने बैठकर या मौखिक रूप से बातचीत करना, दोनों तरीके यहाँ पर हो सकते हैं, ठीक है। अब इसका जो पूरा डिटेल है कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, क्या-क्या नुकसान है, तो वो तो देखो आपको देखकर ही पता चल जाएगा।
फ़ायदे ये हो जाएंगे कि आप आपस में बैठकर बातचीत कर रहे हैं तो डायरेक्टली फेस टू फेस बात करने में, है ना, तो ज़्यादा फ़ायदे होते, चीज़ें ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आती है। ड्रॉबैक ये हो जाएंगे कि जस्ट बिकॉज यहाँ पर रिटर्न में कुछ नहीं होता है तो कोई व्यक्ति अपनी बात से पलट भी सकता है, या ऐसा हो जाए कि कुछ बातचीत हुई, किसी तीसरे व्यक्ति का इस पर ध्यान नहीं गया तो वो इस इन्फॉर्मेशन को मिस कर सकता है। तो ये इतना डिटेल जो है मैंने आपको वेबसाइट पर दे दिया है सिलेबस के साथ ही, तो वहीं से जाकर आप एक बार से इसको रीड कर लीजिएगा, ठीक है। अभी जो मेन मेन और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हम लोग कवर कर लेते हैं। रिटर्न कम्युनिकेशन क्या होता है, लिखित संप्रेषण क्या होता है। लिखित संप्रेषण से आशय ऐसे संप्रेषण से जो कि रिटर्न फॉर्म में हो, मतलब या तो वो इनफॉर्मल लेटर हो सकता है, फॉर्मल लेटर भी यहाँ पर हो सकता है। जैसे कि एक टीचर ने अपने जो प्रिंसिपल है, एकेडमिक डिपार्टमेंट है, उनको लेटर लिखा कि स्कूल में ये ये हमें रिसोर्सेज चाहिए। एक बॉस ने किसी अपने ऊपर के मैनेजर वगैरह को, इनको सीईओ वगैरह जिसको भी लिखना है उसको लिखा। एक फ्रेंड ने दूसरे फ्रेंड को लिखा, लेकिन किस फॉर्म में लिखा, रिटर्न फॉर्म में लिखा। तो ये क्या कहलाएगा, रिटर्न कम्युनिकेशन कहलाएगा, ठीक है। ज़्यादातर दशाओं में ये औपचारिक संप्रेषण होता है, मतलब फॉर्मल वे में कोई किसी को एप्लीकेशन लिख रहा है, कंप्लेंट वगैरह हो गई, तो वो सब फॉर्मल वे में होती है, रिटर्न वे में होती है, ठीक है। संगठन के कुछ कुशल संचालन के लिए ज़रूरी है, जिसमें रिपोर्ट, नीतियाँ, कार्यविधियाँ, योजनाएं, समझौते, स्मरण पत्र, आपको याद दिला दिया जाए, स्मरण पत्र वो होते हैं ना, आदि लिखकर तैयार किया जाए, जिससे इनका रिकॉर्ड रखा जा सके तथा संबंध व्यक्ति उन पर अपने अपने दायित्व के अनुसार उचित कार्रवाई कर सके, है ना। इसको क्या कहा जाता है, रिटर्न कम्युनिकेशन यहाँ पर कहा जाता है। वर्बल समझ में आ गया, बोलकर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, ठीक है। रिटर्न में मतलब लिखकर, दोनों ही होते हैं, औपचारिक भी होते हैं, अनौपचारिक भी होते हैं। मतलब ज़्यादातर दशाओं में क्या किया जाता है, औपचारिक रूप से, मतलब फॉर्मली कोई बड़ा किसी को लेटर लिख रहा है या कोई छोटा किसी बड़े को या कोई बड़ा किसी छोटे को याद रखने के लिए, स्मरण के लिए पत्र लिख रहा है, वो सारी चीज़ें। इनफॉर्मल कैसे हो सकता है, जैसे एक फ्रेंड ने दूसरे फ्रेंड को लेटर लिखा, जैसे हम लोग सेवन्थ एट्थ में नहीं लिखते थे, आपके फ्रेंड के पिताजी बहुत बीमार है तो उनका हालचाल पूछने के लिए उनको एक लेटर लिखिए, है ना। तो हम लोग अभी तो ऐसा हो गया कि हम लोग फ़ोन लिख देते थे, फ़ोन कर लेते हैं, लेकिन पहले समय में जब हम लोग चिट्ठियाँ भेजते थे तो वो वाली चीज़ें, तो वो इनफॉर्मल वे है, ठीक है। चलिए तीसरा, अगर इसको एक तरीके से और कैटेगराइज करें तो फॉर्मल कम्युनिकेशन की बात हो रही है। फॉर्मल कम्युनिकेशन मतलब औपचारिक संबंध, है ना, इसने बिल्कुल क्लियर कर दिया है। फॉर्मल वे में आप किसी को भी पत्र लिखेंगे, एप्लीकेशन लिखेंगे। जब संदेश के प्रेषक और प्राप्तक, मतलब प्रेषक का मतलब अगर आप देखना चाहें बहुत ज़्यादा हिंदी है, सेंडर और प्रापक का मतलब क्या होता है, रिसीवर, ठीक है। क्योंकि जनरल मैनेजमेंट के जो अगर हम लोग बात करें थ्योरी वगैरह यूजुअली हिंदी में नहीं मिलती है, तो बिल्कुल ये आपका एक्स्ट्रा हिंदी हो जाता है जब हम लोग लिखते हैं इसको। तो जब संदेश किसी भी मैसेज को सेंडर और रिसीवर के बीच में औपचारिक संबंध हेतु, फॉर्मल रिलेशन हेतु भेजा जाता है तो संप्रेषण कैसा कहलाता है, औपचारिक कहलाता है, फॉर्मल कहलाता है। इस प्रकार के संप्रेषण में संदेश अपने अधीनस्थ कर्मचारी को दिया जाता है और यदि कोई कर्मचारी कोई सुझाव या शिकायत देना चाहता है तो अपने अधिकारी को इसको प्रेषित कर सकता है, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, फॉर्मल कम्युनिकेशन कहलाता है।
ठीक है, वर्बल समझ में आ गया, बातचीत करके डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। रिटर्न किसी को लेटर, एप्लीकेशन, पत्र, स्मरण पत्र लिखकर। तीसरा क्या हो गया, फॉर्मल मतलब कर्मचारियों के बीच या फिर कर्मचारी बॉस के बीच, इस तरीके से। अनौपचारिक क्या होगा, जब संदेश के मैसेज के सेंडर और रिसीवर के बीच में अनौपचारिक संबंध होते हैं तो उसको अनौपचारिक कहा जाता है। सूचनाओं का प्रवाह औपचारिक व्यवस्था के अनुसार नहीं होता, बल्कि भिन्न भिन्न व्यक्तियों के बीच में अनौपचारिक रूप से और मैत्रीतापूर्ण तरीके से यहाँ पर हो सकता है। मैत्रीपूर्ण का मतलब जैसे कोई फ्रेंड किसी फ्रेंड से बातचीत कर रहा है, है ना, तो वो सारे माध्यम यहाँ पर हो सकता है, वो बोलकर हो सकता है, किसी भी वे में यहाँ पर हो सकता है। तो मतलब हम दो फ्रेंड मिलकर आपस में बातचीत करें तो आप इसको क्या नाम दोगे, है ना, तो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन दोगे। ठीक है, अब इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जिससे आपका हमेशा क्वेश्चन बनता है, ऐसा संप्रेषण सामान्यतः प्रत्यक्ष व मौखिक होता है। मतलब इनफॉर्मल कम्युनिकेशन कैसा होता होगा, जैसे कि मेरा फ्रेंड आज घर पे आया है तो हम लोग क्या कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, है ना, तो ये क्या होगा, प्रत्यक्ष, डायरेक्टली हम लोग आमने सामने बैठकर बातचीत कर लिया। अब मैं उसको कुछ लिख कर दूंगी फिर वो लिख कर मुझे देगा, ऐसा नहीं, कैसा हो जाएगा, वर्बल हो जाएगा। ऐसा संप्रेषण प्राय समान स्तर के पदाधिकारियों के बीच में पाया जाता है। वन सेकेंड, ऐसा संप्रेषण कहाँ पर पाया जाता है, है ना, जैसे पदाधिकारी वगैरह हो गए इनके बीच में सामान्य स्तर के, जैसे कि हम दो फ्रेंड जो है सेम लेवल के हैं ना, वो मेरा बॉस है ना मैं उसकी बॉस हूँ, हम लोग बिल्कुल एक फॉर्मल फ्रेंड्स हैं, है ना। तो इस संप्रेषण को अंगूरिलता संप्रेषण भी कहते हैं, इसको इंग्लिश में बोला जाता है ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन। ठीक है, ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन बोला जाता है। आप इसको ऐसे समझो, ग्रेप मतलब ग्रेप्स, समझ रहे हो, यानी कि अंगूर, अंगूर की बेल। जैसे अंगूर की बेल कैसे होती है, काफ़ी टेढ़ी मेढ़ी होती है, तो इसमें कम्युनिकेशन भी हमारा ऐसा ही चलता है। मतलब हम क्या बात कर रहे हैं, कहाँ से कहाँ की बातें कहाँ पहुँच गई, वो वाली चीज़ें। इसका एक प्रॉपर कोई फॉर्मल वे नहीं होता है, अंगूरिलता इसको बोला जाता है, क्योंकि इसमें सूचनाएं कानों कान फैलती है, एक ने दूसरे से कहा, दूसरे ने तीसरे से और तीसरे ने अगले तीसरे से। ठीक है, तो इस सूचना का कोई निश्चित व सीधा साधा रास्ता नहीं होता है, बल्कि काफ़ी टेढ़ा मेढ़ा होता है, जस्ट लाइक अ अंगूर बेल, है ना। तो इसीलिए इसको अंगूरिलता संप्रेषण भी कहा जाता है, ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन भी कहा जाता है। कुछ ऐसा क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया था, वहाँ पर वर्ग एक के अंदर भी पूछा गया था, अंगूरिलता किस प्रकार का संप्रेषण है। Grapevine communication is a type of communication, ये आपका हॉरिजेंटल है, है ना, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि अपवर्ड है, डाउनवर्ड है, किस प्रकार का कम्युनिकेशन है। तो ये एक प्रकार का नॉन फॉर्मल कम्युनिकेशन है। फॉर्मल मतलब औपचारिक, नॉन फॉर्मल यदि हम लोग बात करें तो अनौपचारिक रूप से फ्रेंड्स वगैरह के या घर वालों के बीच में जो बातचीत होती है नॉर्मल, वो वाली, है ना। तो इसमें क्या होता है कि नॉर्मल बातें की जाती है इस तरीके से, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना, ग्रेपवाइन कम्युनिकेशन या अंगूरिलता बोला जाता है, नाम से ही समझ में आ रहा है, बातचीत नॉर्मल होती है, है ना, सूचना कानों कान फैलती है। आपने इसको क्या बोला, तीसरे को कुछ और ही समझ में आया। तो ये इस तरीके की जो चीज़ें होती है मिसकम्युनिकेशन टाइप की, यहाँ पर ग्रेपवाइन कम्युनिकेशन कहलाती है। तो ये किसका टाइप है आपका, आपके नॉन फॉर्मल या अनौपचारिक कम्युनिकेशन का ही टाइप है, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट की बात करते हैं। अधोमुखी संप्रेषण क्या होता है, अपवर्ड कम्युनिकेशन क्या होता है, इसको टॉप टू बॉटम कम्युनिकेशन के नाम से भी जाना जाता है, अपवर्ड कम्युनिकेशन, है ना। अधोमुखी संप्रेषण से तात्पर्य ऐसे कम्युनिकेशन से जो उच्च अधिकारियों से चलकर नीचे के अधिकारियों की ओर जाता है, जैसे कि डीईओ ऑफिस ने हमारे जो शिक्षा विभाग है, है ना। चलो और आगे चलते हैं, ये भी नहीं समझते, जैसे कि लोक शिक्षण संचालनालय टीआरसी वाले हो गए, है ना। इन्होंने क्या करा, हमें डीईओ ऑफिस में भेजी इन्फॉर्मेशन, डीईओ ऑफिस से प्रिंसिपल के पास आई, प्रिंसिपल से फिर एकेडमिक सेक्शन हर एक डिपार्टमेंट में गई, वहाँ से फिर एक एक टीचर के पास आई। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो इन्फॉर्मेशन आई, ये कौन सा कम्युनिकेशन है, अपवर्ड कम्युनिकेशन है, क्योंकि ऊपर से नीचे की तरफ आया है। हेड ऑफिस से कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो वो धीरे धीरे नीचे के कर्मचारियों पर डिस्ट्रीब्यूट होती है, तो इसे ही बोला जाता है टॉप टू बॉटम कम्युनिकेशन। जैसे विपणन प्रबंधक के द्वारा विक्रय प्रबंधक को आदेश देना, जो मेन अपना कर्मचारी है वो जो विक्रय जो सेल करेगा प्रोडक्ट, उस तक इन्फॉर्मेशन देना। ये संप्रेषण लिखित भी हो सकता है, मौखिक भी हो सकता है। इस संप्रेषण की विषय वस्तु सूचनाएं देना, निर्देश देना, आदेश, संस्था का उद्देश्य, नीतियाँ तथा कार्यक्रम को संचालित करना या इसकी इन्फॉर्मेशन देना है, ठीक है। तो इसको दो नाम है, एक तो अपवर्ड भी बोला जा सकता है और बहुत ही नॉर्मल वे में बोलेगा तो टॉप टू बॉटम, क्योंकि जैसे ही आप ये सुनते हो आपको समझ में आ जाता है कि ऊपर से नीचे के जाने की बात हो रही है। अब एक और और होता है ऊर्ध्वमुखी, है ना, वर्टिकल कम्युनिकेशन जिसको बोला जाता है। जब संप्रेषण निम्न से उच्च स्तर की ओर होता है, इसको डाउनवर्ड भी बोला जाता है ना, वर्टिकल और डाउनवर्ड भी बोला जाता है। अब डाउनवर्ड कैसे हो गया या बॉटम टू टॉप कैसे हो गया? अब हमारे जो कर्मचारी है या फिर हमारा जो शिक्षा विभाग है वहाँ के टीचर को कोई समस्या है तो टीचर किसके पास जाएगा, अपने प्रिंसिपल के पास जाएगा। प्रिंसिपल से वो कहाँ पर जाएगी इन्फॉर्मेशन, डीईओ ऑफिस जाएगी, स्कूल शिक्षा विभाग का जो आपका जिला अधिकारी है उसके पास जाएगा, है ना। वहाँ से फिर हमारा जो लोक शिक्षण संचालनालय जो डिपार्टमेंट है, है ना, स्कूल शिक्षा विभाग जो है उसके पास जाएगी। तो नीचे से ऊपर की तरफ गई है तो ये क्या है हमारा, इस तरीके का वर्टिकल कम्युनिकेशन या फिर डाउनवर्ड कम्युनिकेशन इसको बोला जाता है। डाउनवर्ड मतलब डाउन, है ना, डाउन से ऊपर की तरफ, ठीक है। तो ये ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण कहलाता है। इस प्रकार के संप्रेषण में कर्मचारियों द्वारा विभिन्न प्रकार की जानकारी, सुझाव, शिकायतें, विचार प्रक्रिया उच्च अधिकारी तक पहुंचाई जाती है। उदाहरण के लिए कोई कर्मचारी अपने अधिकारी से छुट्टी के लिए कहता है तो मतलब मैंने क्या करा, एक लेटर लिखा कि मुझे पाँच दिन का लीव चाहिए, पाँच दिन की छुट्टी चाहिए, तो मैं क्या भेजूंगी, अपने ऊपर के जो अधिकारी है उनको भेजूंगी ताकि वो मेरी छुट्टी पास करवा पाए। तो ये ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण है, ये भी औपचारिक और अनौपचारिक दोनों हो सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, क्षैतिजिक संप्रेषण क्या होता है। क्षैतिजिक अथवा समतल संप्रेषण वह संप्रेषण, क्षैतिजिक मतलब हॉरिजॉन्टल, ठीक है।
क्षैतिजिक मतलब क्या हो गया, हॉरिजेंटल, या इसको समतल संप्रेषण भी बोला जाता है, कि लीनियर कम्युनिकेशन भी आप इसको बोल सकते हैं। यस, इसको एक लीनियर भी नाम दिया, नाम कुछ भी वो ले सकता है, है ना, क्षैतिज, समतल, इस प्रकार का कम्युनिकेशन में किसी संस्था के समान स्तर के अधिकारियों के बीच होता है। जैसे अभी हमारी महापंचायत हो रही है जिसमें सारे टीचर, अ, मिल बैठकर अपने सुझाव वगैरह डिस्कस करेंगे, इस तरीके से, है ना। तो ये क्या होता है कि सभी साम, अ, समान या सेम लेवल के जो लोग होते हैं वो आपस में बैठकर बातचीत करते हैं या किसी भी टॉपिक पर डिस्कशन करते हैं। यदि किसी व्यावसायिक उपक्रम के विभिन्न विभागाध्यक्ष आपस में कोई विचार विनिमय करते हैं तो ये समतल संप्रेषण होगा। ये लिखित भी हो सकता है, मौखिक भी हो सकता है, फॉर्मल भी हो सकता है, इनफॉर्मल भी यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। इसको क्या बोला जाएगा, हॉरिजेंटल कम्युनिकेशन यहाँ पर बोला जाएगा। जैसे हम लोग सारे टीचर्स मिलकर डिस्कशन कर रहे हैं या फिर सारे स्टूडेंट की एक मीटिंग हो रही है, तो सबके सब किस में आएंगे, क्षैतिजिक में आएंगे, ठीक है। चलिए अब एक पॉइंट सातों प्रकार के कम्युनिकेशन पढ़ लिए। एक हमने सबसे पहले पढ़ा वर्बल कम्युनिकेशन, जो शब्दों के माध्यम से होगा, वो कैसा हो सकता है, बोलकर हो सकता है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, यानी कि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से हो सकता है। फिर दूसरे में हमने रिटर्न कम्युनिकेशन पढ़ा, जो कि लिखित रूप में होगा, जो लिख कर दिया जाएगा, ठीक है। वो भी फॉर्मल हो सकता है, नॉन फॉर्मल हो सकता है, लेकिन लिखित अधिकतर क्या होता है, फॉर्मल रूप में होता है। बाकी अगर आपको इनफॉर्मल करना है तो आप फ़ोन कर लीजिए, कॉल कर लीजिए, इस तरीके से हो सकता है, ठीक है। फिर हमने एक कौन सा पढ़ा, हॉरिजेंटल, जो अभी पढ़ा हमने, हॉरिजेंटल लिखित और लीनियर या समतल जिसको बोला जाता है, ठीक है, जो अपने साथी समूह के साथ किया जाता है, साथ वाले ग्रुप के साथ किया जाता है, ठीक है। फिर हमने क्या पढ़ा, अपवर्ड, ऊपर से नीचे की तरफ इंफॉर्मेशन भेजी जा रही है, बॉस से अपने एम्प्लॉयज़ के पास इंफॉर्मेशन भेजी जा रही है, है ना। फिर हमने क्या पढ़ा, डाउनवर्ड, नीचे से ऊपर की तरफ मैं छुट्टी के लिए अप्लाई करना चाहती हूँ तो मैंने अपने बॉस को लेटर लिखा, ये एक डाउनवर्ड हो गया, ठीक है। एक हमने पढ़ा फॉर्मल, है ना, औपचारिक, जहाँ पर औपचारिक तरीके से बातचीत करी जाती है, अनौपचारिक जहाँ पर फ्रेंड्स वगैरह आपस में बात करें, तो इसी का एक टाइप और हमने पढ़ लिया ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन। ग्रेप वाइन में क्या होता है कि एक कान से दूसरे कान तक बात पहुंचती है तो वो थोड़ा सा चेंज होकर पहुंचती है, मतलब बड़ा चढ़ाकर हम लोग बोलते हैं ना, वो वाली चीज़ है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने सात प्रकार के कम्युनिकेशन पढ़ लिए, आई थिंक सातों कवर हो गए हैं, ठीक है। बाकी एक बार और देख लेंगे। संप्रेषण प्रक्रिया के कौन कौन से तत्व होते हैं, तो देख लो इसमें सात चीज़ें होती हैं। मेन कौन होता है, प्रेषक होता है, जो अपने विचारों को प्राप्तकर्ता के पास भेजता है। प्रेषक मतलब जो भेजने वाला है, मतलब कि सेंडर बोला जा सकता है इसको, ठीक है। सेंडर होता है संदेश, जो मैसेज आप भेजना चाहते हैं, कोई भी मैसेज हो सकता है, वो विचार हो सकता है, आपका सुझाव हो सकता है, किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन हो सकती है। एनकोडिंग जिस भी माध्यम से आपने भेजा, जैसे शब्दों के माध्यम से, चित्रों के माध्यम से, जिस भी तरीके से आपने भेजा, उसने आपको एनकोड करके भेजा है। माध्यम किस मीडिया से भेज रहे हैं, कूटबुद्ध संदेश को प्राप्तकर्ता के पास भेजा जाता है, वो कोई भी माध्यम हो सकता है, बाय एयर हो सकता है, है ना, किसी भी तरीके से आप यहाँ पर भेज सकते हैं, ठीक है। कोई माध्यम तो चाहिए होगा, जैसे मोबाइल फ़ोन में सिग्नल के थ्रू जाता है, ठीक है, रेडियो सिग्नल के थ्रू, ठीक है, लेटर के थ्रू, पत्र के थ्रू आप भेज रहे हो, तो कोई भी एक माध्यम हमारे पास होना चाहिए जिसकी वजह से हमारी इन्फॉर्मेशन सामने वाले तक पहुंच पाए। डिकोडिंग, सामने वाला उसको समझेगा, डिकोड करेगा, ठीक है, प्राप्तकर्ता जो रिसीवर होगा जिसने इस इंफॉर्मेशन को रिसीव किया होगा, और बीच बीच में कभी क्या होता है नॉइस यहाँ पर आ जाती है, शोरगुल यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। तो ये एक शोरगुल या ध्वनि को भी आप एक काउंट कर सकते हैं कि ये भी संप्रेषण प्रक्रिया में होता ही है, जो क्या करता है सूचना में बाधा डालता है। अभी तो मैं आपको आज ये नहीं पढ़ा रही हूँ कि शोरगुल या जो बैरियर्स होते हैं, जो नॉइस होती है, इसके कितने प्रकार होते हैं। बस अभी आप ये जान लीजिए कि ये सात तत्व होते हैं, ठीक है, जिसमें तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट बोला जाए, सेंडर होता है, रिसीवर होता है और बीच में मीडियम होता है कि किस मीडियम के थ्रू, किस माध्यम के थ्रू आप भेजेंगे। अगर जस्ट बेसिक बात करें, सेंडर, रिसीवर एंड मीडियम, फिर तो ये मैसेज को इनकोड करना, डिकोड करना, है ना, संदेश भेजना और शोरगुल ध्वनि होना एक एक्स्ट्रा तत्व हम लोग बोल सकते हैं कि बहुत डिटेल में पूछे तो आप ये सारे नाम बता सकते हैं, ठीक है। अब इसमें कोई डेफिनेशंस हैं। अभी हम लोग जैसे जो पढ़ रहे हैं वो बिजनेस कम्युनिकेशन पढ़ रहे हैं। General management मतलब आपको बिजनेस से रिलेटेड चीज़ें आनी चाहिए, किससे कैसे बातचीत करनी है, मैनेजमेंट कैसे कर कर चलना है, टीम को कैसे लेकर चलना है। बेसिकली General Management में यही सारी चीज़ें होती है। तो इसको लेकर कुछ डेफिनेशंस दी गई है, वेबस्टर की है, किट डेविस की है, लुइस एलन की है, न्यूमैन समर की है, मेयर की है, कार्टियर तथा हार्वर्ड की है। आपको एक चीज़ बता दूँ, जो आपने साइकोलॉजी में वुडवर्थ, मोटिवेशन, बहुत सारी चीज़ें पढ़ी है, सारी की सारी आप जनरल मोटिवे General Management में भी पढ़ेंगे। तो एक बार से फटाफट इन सभी के ऊपर नज़र डाल लीजिए, ये क्या क्या इन्फॉर्मेशन भेज रहे हैं आपको। वेबस्टर ने क्या बोला है, सब कम्युनिकेशन की है ना। वेबस्टर का से मतलब इनका कम्युनिकेशन से आशय है शब्दों, पत्रों अथवा संदेशों का समागम विचारों सम्मतियों के विनिमय से है। किट डेविस ने क्या बोला है, संप्रेषण वह प्रक्रिया जिसमें संदेश और समझ को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाया जाता है। लुइस एलन के अनुसार संप्रेषण में वे सभी चीज़ें शामिल होती हैं जिनके माध्यम से एक व्यक्ति अपनी बात दूसरे व्यक्ति के मस्तिष्क में डालता है। यह अर्थ का पुल है। इसके अंतर्गत कहने, सुनने और समझने का व्यवस्थित तथा निरंतर प्रक्रिया सम्मिलित होती है। न्यूमैन ने क्या बोला है, संप्रेषण दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, विचारों, सम्मति और भावनाओं का विनिमय है। मेयर के अनुसार संप्रेषण का आशय व्यक्ति के विचारों, सम्मतियों से दूसरे व्यक्ति को अवगत कराने से। कार्टियर और हार्वर्ड के अनुसार संप्रेषण स्मरण शक्तियों को दोहराने, रिप्लिकेशन से है। ठीक है, नहीं याद हुई होगी, I know, पहली पहली बार हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन रिपीट करेंगे, डेली रिपीट करेंगे इन चीज़ों को, है ना। हर एक चैप्टर में पढ़ोगे। अभी तो आपको इसका वो नहीं पता है कि General Management में आपको क्या से क्या पढ़ना पड़ेगा, सारे सन वगैरह जो भी नई नई चीज़ें इन्वेंट हुई है जो कि आपके मैनेजमेंट में हेल्प करेगी, वो सारी चीज़ें पढ़नी है। तो अभी से नोट्स बनाना स्टार्ट कर दो, राइट। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो सबसे पहले तो, ताकि ये चीज़ें आप बैठकर भी रिवाइज कर सको। आगे बात करें, दो डेफिनेशन और है, इनका भी ले लो। मैकफार्लेन के अनुसार संप्रेषण को विस्तृत रूप से मानवीय पहलुओं के मध्य अर्थपूर्ण बातों का विनिमय करने की प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जाता है। विशेषता यह वह प्रक्रिया जिसके माध्यम से मानवों के मध्य समझ को पहुंचाया जाता है और अर्थ को समझा जाता है, ठीक है। स्टॉर्क के अनुसार संप्रेषण को विस्तृत रूप में मानवों के मध्य या अर्थपूर्ण बातों के आदान प्रदान की प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जाता है, ठीक है।
चलिए अब दो क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर करवा रही हूँ। द लैटरल और diagonal exchange of a message among peers और co workers that also include team communication is known as. The lateral और डायगोनल एक्सचेंज मतलब इंफॉर्मेशन का या मैसेज का एक्सचेंज कैसे हो रहा है, लैटरली हो रहा है या फिर डायगोनली हो रहा है, अमंग पीयर्स या फिर को वर्कर्स मतलब साथी समूह, कोई इसमें बड़ा कोई छोटा नहीं, फ्रेंड्स वगैरह या जो टीचर्स का एक ग्रुप है या फिर स्टूडेंट का एक ग्रुप है, है ना, इसको क्या बोला जाएगा, अपवर्ड कम्युनिकेशन, ऊर्ध्वमुखी, समस्तरीय, हॉरिजॉन्टल, डाउनवर्ड कम्युनिकेशन या फिर साइक्लिक कम्युनिकेशन। देखो आपको पता है अपवर्ड कम्युनिकेशन जो है अपने बॉस से अपने एम्प्लॉयज़ की तरफ जाएगा, मतलब टॉप टू बॉटम जाएगा। हॉरिजॉन्टल मतलब सेम साथी समूह के बीच में जो लास्ट सेवेंथ नंबर पर आपने पढ़ा था। डाउनवर्ड जो नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा, नीचे से मतलब कि एक टीचर ने प्रिंसिपल को बोला है कि मैं पाँच दिन की लीव पर हूँ, प्रिंसिपल ने आगे ही रिपोर्ट भेजी कि ये इतने दिन की लीव पर है, तो वो डाउनवर्ड नीचे से ऊपर की तरफ। साइक्लिक वैसे कम्युनिकेशन का प्रकार नहीं होता, मतलब साइक्लिक आप ऐसे बोल सकते हैं कि चक्र यहाँ पर चल रहा है, एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, अगला, ऐसा one by one, one to one इसको हम लोग बोल सकते हैं, वन टू वन साइक्लिक, ठीक है। तो अभी आपसे क्या बोला गया है, पीयर और कोवर्कर के साथ जिसमें टीम संचार मतलब एक ग्रुप यानी कि एक टीम, तो ये कौन सा कम्युनिकेशन होगा आपका, हॉरिजेंटल हो जाएगा, समस्तरीय हो जाएगा। दैट्स वाई आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को देखिएगा। अभी जल्दी मैं आपको ग्रुप टू सब ग्रुप फोर और ये सारे पेपर्स कंप्लीट करवाऊंगी, इससे आपको पूरा पेपर भी समझ में आ जाएगा, लेवल भी पता चल जाएगा और उसका तैयारी करने का तरीका भी आपको पता चल जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन को देखिए, आंसर करिए। यस, कमेंट ज़रूर से करिएगा इसका आंसर क्या होगा। अभी हमने पढ़ा संगठन के स्तर पर एक अनौपचारिक संचार मतलब इनफॉर्मल का एक टाइप, ठीक है। नेटवर्क को कार्यस्थल की गपशप, गपशप की बात हो रही है, गॉसिप की बात हो रही है, गॉसिप कहाँ पर होती है, ग्रेपवाइन में होती है। तो डायरेक्टली आंसर आ गया अपवर्ड अभी बताया, हॉरिजॉन्टल बताया, डाउनवर्ड है ना, नीचे से ऊपर की तरफ, अपवर्ड ऊपर से नीचे की तरफ, हॉरिजॉन्टल लीनियर है ना, या फिर लेटरल या फिर डायगोनल, तो सब क्या है सेम वे में या समतल इसको हिंदी में बोलते हैं। ग्रेपवाइन मतलब कानाफूसी करना, गॉसिप करना, बात को बढ़ा चढ़ाकर एक इंसान से दूसरे इंसान तक पहुंचाना, तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, ग्रेपवाइन होते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। तो यहीं तक आपका ये फर्स्ट चैप्टर जो था, जो कि आपका कम्युनिकेशन से रिलेटेड था, आपको कंप्लीट करवा दिया गया है। इसमें कुछ थोड़ी सी एडवांस चीज़ें हैं जो आपकी थ्योरी वगैरह है इसके अंदर थोड़ी और, वो मैं आपको वेबसाइट पर प्रोवाइड करवा रही हूँ, वहाँ से आप विजिट कर लीजिएगा, ठीक है। और सेशन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, और कौन-कौन सी क्लासेस आपको चाहिए जो आपको ग्रुप टू सब ग्रुप फोर में हेल्प करेगी, ज़रूर से कमेंट करिएगा ताकि उसको भी हम लोग स्टार्ट कर सकें। ओके, सेशन को ओवर करते हैं। Thanks for watching.